आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि हम केक को अच्छे से अच्छे डेकोरेट किस तरह से करें या फिर रोज़ के पेटल किस तरह से बनाए जाते हैं, वो मैं आपको बताऊंगी। यहाँ बहुत ही easy way में और बिल्कुल यूनिक स्टाइल में मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए बनाया है केक को और डेकोरेट किया है इस तरह से कि देखने में भी सुंदर और यूनिक और बनाने में बिल्कुल ही आसान। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? तो यहाँ पे देखिए मैं पाइनएप्पल फ्लेवर में यहाँ पे केक बना रही हूँ। दो कप प्रीमिक्स से मैंने यहाँ पे स्पॉन्ज बना करके रेडी कर लिया था और इसकी चार लेयर में हम इसे कट करेंगे और बहुत अच्छे से कट हो जाता है स्पॉन्ज बेक करने के बाद। आप इसे ठंडे होने के बाद फ्रिज में थोड़ी देर के लिए सेट होने के लिए रख दीजिएगा, बिल्कुल 10 से 15 मिनट, तो ये बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा। तो इसे लेयर बहुत अच्छे से कट होगा। तो इसकी आइसिंग करते हैं यहाँ पे केक बोर्ड पे हम थोड़ा सा क्रीम अप्लाई करेंगे क्योंकि ताकि हमारा बेस नीचे से स्लिप ना करे, फिसले ना। और उसके बाद अपना बेस रख देंगे और कर लेंगे बहुत ही अच्छे से सोक। जिस फ्लेवर का आप बना रहे हैं यहाँ पे उसी फ्लेवर में हम यहाँ पे पानी ऐड कर लेंगे और उसी से हमें सोक करना है और बहुत अच्छे से सोकिंग करना है। सोकिंग करने से हमारा जो केक स्पॉन्ज है वो बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। और आपने जितने भी लेयर को कट किया है बस लेयर बाय लेयर आप उसे लगाते जाइए। और हाँ, जो फ्लेवर आप बना रहे हैं तो उसका क्रश आप ज़रूर ऐड कर लीजिएगा, स्प्रेड कर लीजिएगा। क्रीम ऐड करने के बाद उसे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, बहुत अच्छा टेस्ट इन्हेंस हो जाता है केक में, केक का टेस्ट बढ़ जाता है। बेकरी में भी आपको इस तरह का केक नहीं मिलने वाला है जो आपको होम बेकर आपको बना करके दे देंगे। और केक बनाना तो सच में बहुत ही इजी है, कुछ भी डिफ़िकल्ट इसमें नहीं है, बहुत ही आसान है, आप बहुत आसानी से सीख सकते हैं। मैं इतनी आसानी से यहाँ पे बताती हूँ, आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई आपको ज़रूर दूँगी। तो देखिए यहाँ पे इसी तरह से हमारी केक की फिनिशिंग भी कंप्लीट होने वाली है। यहाँ पे हमें ज़्यादा स्मूथ करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारा केक का डिज़ाइन ही ऐसा है कि डिज़ाइन से वो पूरा कवर हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पे मैं बकेट डिज़ाइन यहाँ पे डेकोरेट कर रही हूँ, इसी वजह से ना तो हमें यहाँ पे ज़्यादा स्मूथ करने की ज़रूरत है और ना ही ज़्यादा क्रीम लगाने की ज़रूरत है, क्योंकि डिज़ाइन तो आप यहाँ पे देख ही रहे हैं। तो आपको जो नोज़ल लेना है वो बकेट नोज़ल है, तो एक तरफ से उसमें कट लगे रहते हैं, दूसरी तरफ से उसमें बिल्कुल भी प्लेन रहती है, वही नोज़ल हमें लेना है। यहाँ पे मैं ब्राउन कलर से बकेट का डिज़ाइन बनाती, लेकिन जिनके लिए मैं केक बना रही थी उन्होंने कहा है कि मेरा जो ड्रेस है वो पिंक कलर का है, इसलिए आप पिंक कलर में आप केक डेकोरेट कीजिएगा, तो इसलिए मैंने पिंक कलर ही यहाँ पे चॉइस कर लिया।
और रोज़ बनाने के लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, आपको लेना है आर एलेवन का नोज़ल, जो रोज़ नोज़ल होता है, उसी से हम तीन राउंड बना लेंगे अपने प्लेट पे और उसके बाद उसी से उल्टा सी उल्टा सी करते करते हम बना लेंगे रोज़। तो बहुत ही प्यारा रोज़ बनेगा और आपको रोज़ बनाने की तीन से चार बार प्रैक्टिस भी करनी होगी, तभी आपसे परफेक्ट रोज़ बन सकता है, क्योंकि किसी किसी से क्या होता है, रोज़ बहुत बार बना रहे, नहीं बन पा रहा है। लेकिन कई लोग ऐसे होते हैं कि एक बार में ही बना लेते हैं, कुछ लोगों को तीन से चार बार की ज़रूरत होती है। तो आप एक बार मेहनत कीजिए इस पे रोज़ बनाने पे और बहुत अच्छा रोज़ बन के तैयार होगा। केक पे रोज़ डाल देने के बाद केक की खूबसूरती और भी बढ़ जाती है। तो मैंने भी बहुत प्रैक्टिस किया था इस चीज़ को लेकर के, तो आप भी प्रैक्टिस कीजिएगा, आसानी से बन जाएंगे। आपको केक कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा और लाइक करना मत भूलिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ज़रूर से, ताकि नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए और मेरे वीडियोस आप आराम से देख सके। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना है। तो चलती हूँ, दुआ में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह ताला फिर लौटूंगी एक नए और मज़ेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, love you all, take care, bye bye.